फ़ोन से कुछ भी मैं गाली दी हूँ Gorakhpuriya Bhauji को, तो जिस दिन मुझे रिकॉर्डिंग सुना देंगी मेरी आवाज़ को कि उनको मैं गाली दी हूँ, उनकी जीवन भर गुलामी करूँगी।
कैसे आपको पता चला कि जो स्ट्राइक दिया था वो उसी जगह का था, कहाँ बस्ती का था?
बबनान बस्ती का।
जी।
तो हम बात किए पहले कि व्हाट्सअप कॉल कर रहे थे तो व्हाट्सअप कॉल मेरा नहीं उठाया, तो आ, हम मैसेज डाले कि मेरा फ़ोन उठाइए, तो उसने एक दूसरा नंबर दिया मुझे कि इस नंबर पे कॉल करिए।
जी।
तो उस नंबर पे मैं कॉल की तो बोली कहाँ से बोल रहे हैं आप, सेमस करते हैं? मतलब मैं अपने स्तर से उनसे बात की कि सेमस करते हैं। उन्होंने बोला हाँ। हमने कहा भैया मुझे भी सेमस करवाना। बोला कहाँ से बोल रही हो? हमने कहा जौनपुर से। तो बोले कि हमने कहा कहाँ मिलना होगा? कहीं बस्ती में। फिर इसके आगे मैं कोई बात नहीं की, इसके आगे भाभी का नंबर दे दी इनको, तो ये अपने हिसाब से बात की तो वो बता दिया बबनान बस्ती में मिलना होगा। और आ, हम लोग तो जो बात की है बात की है, इसमें आ, सबसे ज़्यादा सहयोगी हमारे पति के एक दोस्त हैं बस्ती ही के, उन्होंने बहुत बड़ा सहयोग किया हमारे साथ, मिलवाने का आ, कोशिश किया और बताने की कि यहाँ ये लोग रहते हैं, इस चौराहे पे लोग मिल सकते हैं। तो बस ऐसे किसी तरीके से हम लोगों ने ढाबे पे उनको धाबा मारा, ढाबे पे ही पकड़ा, बीच चौराहे पे मारा पीटा। तब तक पुलिस जी।
अच्छा, उनके साथ मारपीट भी आप लोग किए? क्या प्रशासन वहाँ पे मौजूद था?
नहीं, प्रशासन मौजूद नहीं थी। जब हम लोग वहाँ पहुँचे उनकी मोबाइल छोड़ लिया गया और एक लोग के जो स्ट्राइक मेरे चैनल पे जिस लड़के द्वारा गया था, जिस नंबर द्वारा आ, गया था, जिस नंबर से पैसा मांगा जाता था, जिसका आईडी था वो नहीं, जिस नंबर से पैसा मांगा जाता था वो लड़का आसानी से गाड़ी में बैठा दिया गया, वो बैठ गया।
सन्नी नाम।
अच्छा, सन्नी नाम उसका।
सनी नाम था।
आप भी गई थी साथ में?
सन्नी नाम।
जी।
हाँ, मैं भी गई थी।
और दूसरा लड़का था वो भाग दौड़ कर रहा था, बहुत भाग रहा था, तो उसको पकड़ के गाड़ी में बैठाने की कोशिश हम लोग कर रहे थे, वो भाग रहा था। और पूरा वहाँ बहुत सारे भीड़ हो गए थे पूरे चौराहे पे, बीच चौराहे के मामला था। तो बैंक था बगल में, पंजाब बैंक के, के इलाहाबाद बैंक ऐसे कुछ था। तो बगल में हमारे ख्याल प्रशासन लोग कुछ जांच करने आए थे, तब तक प्रशासन लोग आ गए, तब मामला चौकी में चला गया, चौकी से फिर थाने पे गया। तो बच्चे से जब पूछा गया तो बच्चे कहा कि ये मरवाया गया है, मेरा मालिक कोई और है, हम लोग मारे हैं।
अच्छा, वो, कुब, वो उसने कबूला कि हम ही ने दिया था आपको copyright स्ट्राइक?
नहीं, पहले बच्चा बताया उसको, तो उसको घर पे प्रशासन गई और मेरे पति भी साथ में गए, ड्राइवर गया, बहुत लोग गए, उसको वहाँ से ले आया गया। वो कल तक नहीं कबूल रहा था कि हमने स्ट्राइक मारा। बार बार यही कहता था कि किसी और मा, कोई और मारा, हमने हटवा हटवा दे रहा हूँ। तो इसी बात पे हम भी अड़े थे। कल एप्लीकेशन लेके गए, अपली वो मतलब स्टाम्प पेपर कि आप लिखित दे दीजिए, मेरे चैनल पे कुछ भी होता है तो आप जिम्मेदार हैं। कह रहा ऐसे कैसे मैं जिम्मेदार हूँ, कोई भी आ, मारेगा तो मैं कैसे जिम्मेदार हूँ। तो हमने कहा या तो आप कबूल कर लीजिए कि मैं ही मारा हूँ, मैं ही हटाया हूँ। कह रहा नहीं हम नहीं मारे हैं। तो बड़े कहे सुने और तो हम लोग एसओ साहब से बोला कि इनको जो चाहे छोड़िए चाहे यहाँ रखिए और हम लोग जा रहे हैं घर और अपने के यहाँ से कुछ कार्रवाई करेंगे। तब
अच्छा, पुलिस वाले उनके ऊपर कार्रवाई किए हैं, आपको आश्वासन दिए कि इनके ऊपर कार्रवाई हम करेंगे।
नहीं आ, जैसे वहाँ से आश्वासन वो लोग पर, वहाँ के प्रशासन तो भैया इतना अच्छा था इतना अच्छा था इतना सपोर्ट किए इतना हेल्प किए हम लोगों को।
हाँ।
हम लोग पूरे दिन भूखे थे, उन्होंने
जी बिल्कुल।
हाँ।
मिठाई मंगाया, खिलाया, समोसा मंगाया, नाश्ता कराया, मतलब लग ही नहीं रहा था कि हम लोग मतलब कहीं और बैठे हैं
समोसा मंगाया किसी दूसरे क्षेत्र में आए हैं।
यानी आप लोगों का सहयोग किए।
दूसरे चत हाँ, उन्होंने बहुत
जी लग नहीं रहा था कि मैं किसी दूसरे क्षेत्र में हूँ।
जी।
हाँ प्रशासन इतना सहयोग किया। तो ये भैया यहाँ तक हुआ कि वो कबूल नहीं रहे थे कि हमने मारा है। हमने कहा आप या तो जेल जाइए या तो मुकदमा करवा सर जी या तो मुकदमा मेरा करिए या तो ये हमारे स्टाम्प पे लिख के दें कि मेरे चार चैनल पे कभी भी कोई स्ट्राइक आता है, कहीं से भी आता है, इसका जिम्मेदार आशीष तिवारी और विक्की चौहान और सनी चौरसिया,
यही तीनों हैं।
हाँ, और लड़की का भी नाम है रानी दुबे, वो भी थी साथ में।
यही तीनों हैं। एक लड़की है रानी दुबे। हमारे चैनल पे कुछ भी होता है तो ये चारों लोग जिम्मेदार होंगे, बस और कुछ नहीं।
ये चंदा भाभी जी हैं, अक्सर विवादों में घिरी रहती हैं। एक मामला इनका इनका और है <laughs> जो कि पंगा ले बैठी हैं Gorakhpuriya Bhauji से, वो भी हालांकि कम नहीं है, वो भी उलझती रहती हैं बीच में।
नहीं, उनसे मेरी कोई पंगा नहीं है।
फिर आपके ऊपर एफआईआर क्यों हुआ है?
वो एफआईआर कुछ भी हुआ होगा, वो एसओ साहब मेरे पास फ़ोन किए थे, वो बोल रहे हैं कि आपके मोबाइल फ़ोन से उनको गाली दी है, रिकॉर्ड है। फ़ोन से कुछ भी मैं गाली दी हूँ Gorakhpuriya Bhauji को, तो जिस दिन मुझे रिकॉर्डिंग सुना देंगी मेरी आवाज़ को कि उनको मैं गाली दी हूँ, उनकी जीवन भर गुलामी करूँगी।
यानी आप कहना चाहती हैं कि आपके ऊपर झूठा आरोप उन्होंने लगाया है?
झूठो झूठा आरोप लगाया है। हाँ, मैं मीडिया के सामने जब विष्णु चौहान के यहाँ बवाल हुआ था तो मैं वहाँ गाली गुप्ता दी हूँ। मैं पहले भी आ, मैं बहुत साफ दिल की औरत हूँ, मैं कुछ भी कहने से पहले सोचती नहीं हूँ, जो कहना रहता साफ कहती हूँ। उन्होंने मुझे असली सबको अश्लील बोला, उसने किसी का नाम नहीं लिया, हम लोगों ने किसी का नाम नहीं लिया है। और बात रह गई, सर जी बोल रहे थे, गोरखपुर से जो फ़ोन आया था, सर जी ये बोल रहे थे कि वो कह रही थी आप उनको फ़ोन पे गाली दी है, तो मैं कोई फ़ोन पे गाली नहीं दी हूँ, वो झूठा आरोप लगा रही हैं, लगाने दीजिए। सच कभी आ, आ, हारता नहीं है, चाहे आज और चाहे दस साल बाद
आपका कहना है कि हमने उनको गाली नहीं दिया, फिर किस बेसिस पे आपके ऊपर उन्होंने एफआईआर करवाया है?
ना। अब जाने पर पता लगेगा, अब मैं जाऊंगी वहाँ तो पता आ, बिल्कुल थाने पे मैं जाऊंगी।
आप जाएंगे, आप जाएंगे उनके पास? थाने से आपको बुलावा, आपका बुलावा आया है आपके लिए?
जी आज फ़ोन आया था मेरे पास, आज के डेट में फ़ोन आया था कि ऐसे ऐसे मामला है, आके एक बार देख लीजिए।
जी।
और आरोप था, हमने कहा किस आरोप में, बोला गया कि आप फ़ोन पे उनको गाली दी हैं। हमने कहा नहीं सर, फ़ोन पे नहीं गाली दी हूँ। हाँ, विवाद हुआ था, कुछ मीडिया लोग आए थे, वहाँ बातचीत में गाली गुप्ता हुआ है, पर उनके फ़ोन पे पर्सनली मैं गाली नहीं दी हूँ।
इनका कहना है कि हम उन्हें गाली नहीं दिए हैं, लेकिन उन्होंने इनके ऊपर एफआईआर दर्ज करवाया है।
ना। जी।
तो हम उन तमाम सोशल मीडिया पे काम करने वालों से कहना चाहते हैं, अगर इस तरीके से आप लड़ते झगड़ते रहोगे तो कभी आप आगे नहीं जा सकते हो। आप एक परिवार की तरह काम करिए, एक दूसरे के सहयोग से ऊपर जाइए, ना कि आप इनका कंट्रोवर्सी करिए, ये उनका करें। इसी में आप लोग उलझे रहोगे। और इसी तरीके से जैसे इनके ऊपर एफआईआर हुआ है, इनके ऊपर कॉपीराइट स्ट्राइक पड़ा हुआ है, ऐसे आपके ऊपर भी पड़ेगा, क्योंकि जब हम और आप अलग हो जाएंगे तो अगला हावी पड़ जाएगा, तो आपके ऊपर कोई भी ऐसा आरोप लगा सकता है, ऐसे एफआईआर भी कर सकता है, आपके ऊपर स्ट्राइक भी दे सकता है। काफ़ी लोग ऐसे हैं यूट्यूबर जिनके ऊपर कॉपीराइट स्ट्राइक दिया गया है, उनको बेचारे को पता नहीं है कि कॉपीराइट स्ट्राइक होता क्या है, कम्युनिटी गाइडलाइंस क्या होती है। वो वीडियो बनाते जाते हैं, अंड बंड डालते जाते हैं और बाद में उनका चैनल डिलीट हो जाता है, बेचारे रोते फिरते हैं। चैनल चलाना बहुत बड़ी बात नहीं है, वीडियो बनाना बहुत बड़ी बात नहीं है, उसको मैनेज करके कैसे चलाना है उसको ध्यान में रख के चलाना चाहिए। और कुछ कहना चाहती हैं Gorakhpuriya Bhauji को?
नहीं, हम यही कहना चाहते हैं कि उनको मैंने फ़ोन पर गाली नहीं दिया है। जो भी हमारी बातचीत हुई है, मीडिया के सामने बातचीत हुई है, वो हमको अश्लील बोली, हम उनको अश्लील बोले, वो कुछ और हमको कही, हम उनको कुछ और कहे हैं, पर पर्सनली नाम लेके उनको मैंने नहीं कुछ कहा है।
Gorakhpuriya Bhauji, हम आपसे भी कहना चाहते हैं, भाभी कह रही हैं कि हमने उनको गाली नहीं दिया है।
ना, फ़ोन पर फ़ोन पर नहीं गाली दिया हमको।
आप जाइए, एफआईआर वापस लीजिए और एक परिवार की तरह काम करिए, आगे बढ़िए। इस तरीके से आप भी बर्बाद हो जाएंगी और ये भी बर्बाद हो जाएंगी और तीसरा उसमें मज़ा लेगा।
अरे ठीक है, वो पैसा दे के एफ I R दर्ज करवाई हैं। मैं
नहीं, देखिए देखिए ऐसे किसी के ऊपर आरोप नहीं लगाया जा सकता, क्योंकि आपके पास कोई साक्ष्य नहीं, सबूत नहीं है।
नहीं, हमारे पास नहीं है।
आप देखिए, आप अब वो कह रही हैं गाली गाली हमें दी है, आप कह रही हमने नहीं दिया है, लेकिन आप ये नहीं कह सकती कि पुलिस को उसने पैसा दिया फिर एफआईआर करवाया है।
बिल्कुल सर, हम मान रहे हैं। जैसे वो कह रही हैं जी।
आपके पास अगर कोई सबूत है तो आप सीधे दिखा सकती हैं यहाँ पर,
हाँ हाँ तो उनके पास जब सबूत नहीं है तो कैसे एफ I R दर्ज करवा दी मुझे? क्यों नहीं? जब हम दरोगा जी से मैं मांग रही हूँ कि एफ I R दर्ज के मुझे ओ, का, ओ, दीजिए या तो नंबर दीजिए, मैं यहाँ निकलवा लूँ, तो क्यों नहीं दिया जा रहा हमको?
यानी कॉपी दीजिए, एफ I R number दीजिए। आपके पास Gorakhpuriya Bhauji का नंबर है, तो आप उनसे बात कर लीजिए डायरेक्ट।
जी बिल्कुल है। हम
देखिए, बात करने से छोटी नहीं हो जाएंगी आप,
हम छोटी वैसे भी हैं उनसे।
छोटी हैं ना, तो छोटी समझ के बड़ी समझ के बात कर लीजिए उनसे, मामले को शांत कर लीजिए।
बिल्कुल है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
चलिए आप कहते हैं तो हम बात भी कर लेंगे, हम छोटे थोड़ी ना हो जाएंगे, हम छोटे हैं और छोटे हो जाएंगे तो कोई बात नहीं है।
देखिए, हम एक चीज़ सबको बताना चाहेंगे, अगर आपको ऊपर जाना है तो झुकना सीखिए। जिस दिन आप झुकना सीख लिए, समझ लीजिए आप ऊंचाई पर पहुंच गए।
कभी भी अकड़ कर किसी के सामने नहीं रहा जाता क्योंकि हम हम ही हैं जो हैं, आपसे बड़े बड़े लोग पड़े हुए हैं।
नहीं, कभी मैंने किसी से अकड़ नहीं दिखाया है। जो मुझे गलत कहा है उसको मैं गलत कही हूँ और मेरे अंदर ऐसा संस्कार नहीं है कि मैं अ, किसी से अकड़ के आज तक पेश आई हूँ। बाकी बात रही गई है उनको तो मैं वहाँ जाऊँगी, वो तो पता चल जाएगा। मैं जाऊँगी तो मैं सर से सबूत मांगूँगी कि मैं कहाँ गाली दी हूँ। वो सर जी बोले हैं कि वो सारा रिकॉर्डिंग रखी है, तो रिकॉर्डिंग में मेरी आवाज़ तो सर जी के सामने जब मैं पेश आऊँगी तो आवाज़ तो पहचानेंगे मेरी।
हमें जहाँ तक लगता हो सकता है कि आप उनसे अगर फ़ोन पे बात कर लें तो शायद ये मामला शांत हो जा सकता है। ना तो आपको वहाँ जाना पड़ेगा और एक परिवार जो टूट रहा, बिखर रहा है, वो फिर से आपस में मिल सकता है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
सही है कि नहीं?
चलिए मैं बात कर लूँगी, आपकी कहाँ मानूँगी, बात कर लूँगी उनसे।
देखिए, अगर आप झुक जाएंगी तो समझ लीजिए आप झुकी नहीं हैं, आप उनसे ऊपर चली गई हैं। एक बार कोशिश करके देख लीजिए, अगर वो वापस ले लेती है तो कोई बात नहीं है, मिलकर काम करिए, हम यही चाहते हैं। अगर इसमें आप लोग आपस में लड़ेंगे तो फ़ायदा तीसरे का होगा, आप लोगों का नुकसान होगा, ये
बिल्कुल, तीसरा
चलिए
समझ लीजिए।
फ़ायदा उठाएगा आप लोगों।
मैं ठीक है, न्यूज़ के माध्यम से आप हमको देख रही हैं तो मैं आपके पास कॉल करूँगी, मेरा कॉल आप उठाइएगा।
हमारे साथ ही चंदा भाभी, फिर आपको एक बार हम आगाह करना चाहते हैं, अगर आप सोशल मीडिया के किसी भी प्लेटफॉर्म पे हैं तो सावधानी से काम करिए। अगर ना जानकारी हो तो किसी जानकार व्यक्ति से अपने चैनल को दिखाइए और उसको मैनेज करवाइए। कोई भी अब जिस मोबाइल में आप अपना ईमेल आईडी, ये फेसबुक या कोई भी सोशल मीडिया आप चला रहे हैं, उसमें अपने मेल आईडी कतई मत रखें। धन्यवाद।